तो सबसे बड़ी बात यह है कि आपके मन में भी आता हुए कि हम इस जो डिफरेंस फोटो है इसको हम जो ड्रोइंगों को हुए स्टार्ट कैसे करें ठीक है मतलब किस ग्रीड से स्टार्ट करें तो सब वेलकम बैक टो अनदर न्यू वीडियो गाज तो इसमें हम एक फोटो ड्रोव करने वाले जो है अलु अर्जुन का तो इस फोटो को हम यह बता दे रहें कि इसको हम ग्रीड में कनवर्ट कर चुके हैं ठीक है ऐसे आप लोको हम दिखा दे रहें ग्रीड में हो चुका है इस और exact same grid हम अपने जो page है drawing page उस पर हम कर लिया है अब चलिए अब हम इस फोटो का outline जो होगा वह ड्रोव करेंगे अपने seat पर तो हम लोग आपको यह भी बता देंगे किस तरह से आप भी ड्रोव कर सकते हैं तो चलिए video करते हैं start तो सबसे बड़ी बात यह है कि आपके मन में भी आता हुए कि हम इस जो डिफ्रेंस पोट है इसको हम जो ड्रोविंगों को हुए start कैसे करें ठीक मतलब किस grid से start करें तो सबसे पहले हम आपको यह बता दे रहें कि कोई भी एक grid को select करिया और उसके reference लेते हुए आप पूरे पोटलेट को जो भी sketching वह आप complete कर सकते ठीक है जैसी कि हम अगर hair से start करें तो जैसी कि हम आप दिखा दे रहें जैसे hair से हमको start करना होगा तो हम लोगो second third grid में जाना होगा ठीक है फिर down आना होगा तो हमको third grid है उसमें curve देना होगा तो exact same हमको page में भी third grid में curve दाना होगा और चले दे देते हैं उसमें 1,2 और यह होगा 3 तो जैसे कि आप लोगों को बता है हम कि third grid में एक curve चाहिए तो जैसे कि reference photo में आपको दिखा देना है कि जो third grid है उसमें जो hair का outline है वो भी मेरा third grid में hair का outline होगा तो जैसे वहाँ पे ता कि यहां से आया है outline ठीक और उसके बा इतना ही पार्ट है अब इस third grid के मदद से अब इसको हम down लाएंगे ठीक तो यह आएगा 1,2 second grid के नीचे वाले में down होएगा तो जैसे second grid ही है मेरा तो इसके नीचे हमको down है ठीक अब जो reference photo का फिर आपको दिखा देने कि जो third grid में उसके down में आने के बाद नीचे जो है ठीक जो यह outline hair का वह starting जांसे हो तो वह वाले grid को हम draw करेंगे तो सबसे पहले हम वही कर लेते हैं यह मेरा नीचे वाले outline जो हो गया ठीक है अब exact यही grid के मदद से अब हम क्या करेंगे यह वाला जो part है ठीक है तो यह किस में आ रहा है 1,2,3,4,4 और नीचे down एक मतलब 4 वाले में ठीक है और जो हमको कहां तक ले जाना है 4 वाले में यहां तक ठीक है तो रहा सा area चोड़ना है तो जैसे के हम यहां पर कर देते हैं ठीक अब इसको हम वहां तर मैच करा जाएंगे तो जितने अच्छे से आप reference photo को आप देखेगा उतने अच्छे से आप ड्रो पर पाईएगा यह हो गया आप क्या करना है कि यह जो outline हम दो दियें लोग फिर एक down outline देना है ठीक है अब उसके बाद से इतना सामने वाले जो grid है उसमें हलका से in कराएंगे outline को ठीक है उसके बाद down आएंगे तो चलिए बस यही method है आप लोग भी सेम ऐसा ही ड्रो करना है एक ग्रीट को आप लोग एक compare करें और उसकी इंसाब से आप outline ड्रो करते चलिए अगर आपको दिक्कत हो रहा है अभी भी मतलब कि कहा से हमको कर्व करना है तो अकर इसमें आपको दिक्कत है तो कि हम आपको करके दिखा दे रहे हैं जैसे मेरा जो ग्रीड है इसमें वो मेरा 3 cm पर है तो हम जूम करके मेरा फोन का ग्रीड जो है वो भी 3 cm पर कर लेंगे है और जैसे इसको हम देखने है कहां से करव है इस साइड से देखेंगे तो just ke स्कारे के मार्क करेंगे फृत में 2 मेर्क करेंगे और वहां से बांग इंजर कर सकते हैं कि हमको कहां से करना है एक शी जाले болна थो आप वीडियो को सब्ते की मेड़ करेंगे वीडियो का टाइमिंग बहुत ज्यादा हो जाएगा तो चलिए और आप भी ऐसे यूज़ करके ग्रीड में तर आप क्यादऄ में क्या रéessin meu जाएगा है कर दो मेरा है कर दो कि उन्यों न अ घ çıkी का वो था उन्यों कैने है I'm coming for the throne So you wanna be my enemy You should have known I'd never kiss the rain Ice runs in my veins You should have known I'd never kiss the rain